सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा बीमारियां होने शुरू हो जाती है बच्चों को और पता नहीं चलता कि कब डॉक्टर के पास जाना है, ये क्या हो सकता है। तो कॉमन मैन को ये सारी डिटेल्स डेफिनेटली पता नहीं चलेगी, बट निमोनिया एक ऐसी बीमारी है जो मारणांतिक हो सकती है। तो इसीलिए इसके सिम्टम्स जानना, साइंस जानना, इसका क्या ट्रीटमेंट है वगैरह जानना, कब डॉक्टर के पास बच्चे को ले जाना चाहिए, ये जानना बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैं बता दूं, सारी दुनिया में निमोनिया और डायरिया से बच्चे बहुत ज़्यादा परसेंटेज में मरते हैं और पिछले साल 2020 में बच्चों की जो भी डेथ हुई है उसमें से 16% डेथ निमोनिया की वजह से हुई थी। तो ये बहुत डेंजरस बीमारी है, इसके बारे में जानकारी रखें तो हम अपने बच्चों को बचा सकते हैं, इसीलिए ये वीडियो है। कहा जाता है कि निमोनिया सिर्फ बड़ों को होता है, ऐसे सोच है जो गलत है, बच्चों को भी हो सकता है और ज़्यादा परसेंटेज में हो रहा है। तो चलिए इस वीडियो में हम ज़्यादा जानकारी पाएंगे। हेलो नमस्ते, स्वागत है आपका tots and moms में। मैं हूं कविता और आज इस वीडियो में एक के बाद एक निमोनिया के बारे में डिटेल्स हम जानेंगे। सबसे पहले ये कॉजेस क्यों होता है निमोनिया। निमोनिया एक acute respiratory infection of the lungs, मतलब श्वास कोश में जो इन्फेक्शन हो सकता है उसका नाम है निमोनिया। ये बैक्टीरिया, वायरस और फंगस से भी हो सकते हैं। जब ये होता है तो लंग्स में, हमारे श्वास कोश में जो हवा होनी चाहिए उसके बजाय वहाँ पे पस या कोई फ्लूइड भर जाता है, जिससे सांस लेने में तकलीफ़ हो सकती है बच्चों को, बाद में खांसी ज़्यादा हो सकती है और बाद में बुखार भी हो सकता है। ये सारे सिम्टम्स निमोनिया के हो सकते हैं और ज़्यादातर ये सर्दी के मौसम में कोल्ड या फ्लू आने के बाद आता है, तो प्लीज़ चेतावनी बरतें। सिम्टम्स एंड डायग्नोसिस, मतलब जैसे मैंने कहा कि खांसी हो सकती है, बुखार आ सकता है, उसके बजाय और थोड़े सिम्टम्स हैं जो आप चेक कर सकते हैं। बच्चों को सांस लेने में तकलीफ़ हो सकती है या सिर्फ ऊपर ऊपर सांस ले रहे हैं, या इस तकलीफ़ से, सांस लेने के प्रॉब्लम से उनके छाती में दर्द हो सकता है और वॉमिटिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। जो बच्चे बहुत एक्टिव हैं वो लेस एक्टिव हो जाएंगे, खेल कूद कम कर सकते हैं और खाना भी कम, कम खा सकते हैं इस टाइम पे। तो इनका चेक कीजिएगा, डॉक्टर के पास प्लीज़ ले जाइएगा। डॉक्टर ऊपर से चेक करेंगे कि ब्रीदिंग इश्यू है, हिस्ट्री पूछेंगे कि कितने दिन से हो रहा है, क्या क्या हो रहा है, और उन्हें फिर भी लगा कि थोड़ा भी कंसर्न है तो वो चेस्ट एक्सरे के लिए रेकमेंड करेंगे।
Transmission of pneumonia मतलब क्या ये निमोनिया एक बंदे से दूसरे बंदे को हो सकता है या एक बच्चे से स्प्रेड हो सकता है? तो हाँ, ज़रूर ये हो सकता है। खांसने से, एयर ड्रॉपलेट से भी स्प्रेड हो सकता है मेजरली, और डिलीवरी के दौरान खून से भी बच्चे को स्प्रेड हो सकता है। इसे नियोनेटल निमोनिया कहा जाता है। और ये ज़्यादातर बच्चे जो वीक इम्यूनिटी होती है, रोग निरोधक शक्ति जिनमें कम होती है, या फिर जिन्हें अस्थमा या कोई तरह का कैंसर है, वो हायर रिस्क में रहते हैं, उन्हें ज़्यादा हो सकता है ये निमोनिया का प्रॉब्लम। और सर्दी के मौसम में, बारिश के मौसम में थोड़ा ज़्यादा ही होता है, क्योंकि उस टाइम पे हम बच्चे को अंदर ही रखते हैं और क्योंकि वेंटिलेशन भी कम कर देते हैं, सब बंद रखते हैं, तो बहुत जल्दी स्प्रेड हो जाता है, तो उसका ध्यान रखें। और ये नहीं है कि हम अपने बच्चे को अच्छी तरह से कवर करें, विंटर वेयर बहुत ज़्यादा पहनाएं तो इन्फेक्शन नहीं होगा। उस टाइम पे ना जितना चाहिए सिर्फ उतना ही पहनाएं, ओवरलोड करेंगे तो बॉडी हीट होके दूसरे प्रॉब्लम भी हो सकते हैं। सबको पता रहेगा कि निमोनिया का वैक्सीनेशन छोटे बच्चों को दिया जाता है। हाँ, PCV pneumococcal conjugate vaccination 3 doses दिए जाते हैं, 6 महीने, 10 महीने और 12 महीने में। और एक बूस्टर भी दिया जाता है 15 महीने जब बच्चे को कंप्लीट हो जाता है। तो इन सबसे बच्चे को मिलती है प्रोटेक्शन 23 वेरिएंट्स ऑफ बैक्टीरिया से। अभी वैक्सीनेशन प्रोटेक्शन देता है बट 100% प्रोटेक्शन क्लेम नहीं किया जाता, क्योंकि बहुत सारे डिफरेंट डिसीजेस हो सकते हैं। निमोनिया जैसे वायरस से भी हो सकता है, फंगस से भी हो सकता है, सिर्फ बैक्टीरिया से नहीं। और नए नए भी इश्यूज शुरू हो जाते हैं, तो इसीलिए 100% प्रोटेक्शन नहीं मिलता। बट फिर भी 23 डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया से जो प्रोटेक्शन मिलता है उसके लिए वैक्सीनेशन 100% रिकमेंडेड है। अभी आप देखेंगे केसेस 50-60 साल पहले जितने केसेस निमोनिया के होते थे, जितने केसेस से मरते थे बच्चे, उसका रेट बहुत कम हो चुका है अब। बट फिर भी ये डेंजरस बीमारी है, तो हमें चेतावनी बरतनी ही पड़ेगी। निमोनिया का ट्रीटमेंट अगर आप पूछें तो जनरली माइल्ड निमोनिया है तो डॉक्टर एंटीबायोटिक्स लिख के देखे, घर में ही रेस्ट करने को, और थोड़े बहुत रिकमेंडेशंस देंगे कि कैसे देखभाल करना है बच्चों की। और बैक्टीरियल निमोनिया है तो 1 या 2 हफ्ते में ठीक हो सकता है। अगर वायरल निमोनिया हुआ है तो 4 से 6 हफ्ते में ठीक हो सकता है। अगर बाद में भी आपने देखा कि बच्चे को ऑन एंड ऑफ बुखार हो रहा है या बहुत ज़्यादा ब्रीदिंग इश्यूज़ है, वॉमिटिंग अभी भी कंटिन्यू हो रहा है, चेस्ट पेन, बोन पेन वगैरह, हड्डियों में दर्द या छाती में दर्द का कंप्लेन करते हैं बच्चे, तो प्लीज़ डॉक्टर के पास जाइएगा। डॉक्टर बच्चे की इन्फेक्शन कितनी है वो चेक करके एडवाइस करेंगे कि अस्पताल में रखना है कि नहीं। और डेफिनेटली थोड़े बहुत मॉनिटरिंग के बाद बच्चा जब ठीक हो जाए तो घर भेज देंगे, डरने की ज़रूरत नहीं है। ट्रीटमेंट इम्पॉर्टेंट होता है, टाइम पे ट्रीटमेंट दिलवाना। प्रिवेंशन या बच्चों को कैसे देखभाल कर सकते हैं कि ये निमोनिया ना हो, थोड़े बहुत हम फॉलो कर सकते हैं, बट 100% प्रोटेक्शन किसी से भी नहीं मिलता। सबसे पहली बात, वैक्सीनेशन अप टू डेट रहे। ये मैंने बताया है कि 23 डिफरेंट वेरिएंट से बच्चों को बैक्टीरिया से बचा सकता है ये PCV dosage, तो प्लीज़ ज़रूर इसे दिलवाइएगा। और बच्चे की हाइजीन का चेक कीजिएगा। अभी झूठा किसी का ग्लास है तो उससे ना पिए, और खांसी अगर हो रही है तो हैंडकरचीफ दे दें ताकि उसे है तो स्प्रेड ना करे, दूसरों को हो तो हमें ना हो। और क्राउडेड प्लेसेस, जहाँ बहुत ज़्यादा क्राउड है, लोग हैं, वैसी जगह मत जाइएगा। पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, उसके वजह से बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हो रहे हैं, हम सबको पता है। तो प्लीज़ अगर हो सके तो हेल्दी जगह में रहें, वरना एटलीस्ट अपने घर को प्रोटेक्ट करें। अपने घर में कोई स्मोक कर रहा है तो उन्हें बताएं कि ये बहुत डेंजरस हो सकता है बच्चे के लिए। और आखिरकार हेल्दी फूड हैबिट का प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अच्छा बच्चा खाएगा नहीं तो सिर्फ मेडिसिन खाएगा बाद में जाके। ये हमारे लिए भी रिकमेंडेड होता है। जंक फूड ना प्लीज़ अवॉइड करें, इतना डेंजरस होता है, बच्चे का पेट भर देता है बहुत जल्दी, बाद में बच्चे फल सब्जियां नहीं खाते, ये कंप्लेन रहेगा और इसकी वजह से बीमारियां सब इंटर रिलेटेड है। एक सिंपल सा साइकिल है, अगर हम ये जान ले तो बच्चों को ज़रूर प्रोटेक्ट कर सकते हैं। और हमारे चैनल में ऐसे बहुत सारे वीडियोस मैं बनाती रहती हूँ। 2 वीडियो रिकमेंडेशन मैं बता दूँ। बच्चों का वेट लॉस जो होता है वो ना हो, इसके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं। जो बच्चों के हाँ, एक और वीडियो रिकमेंडेशन है बेबी वॉकर। अभी बच्चों को वॉकर देना कितना रिकमेंडेड है, किस एज से दिया जा सकता है वगैरह डिटेल्स हमने उस वीडियो में बताया है, उसे चेक कीजिएगा। और tots and moms, जैसे आप देख रहे हैं हमारा लोगो एक्चुअली एक फूड स्टोर है। मैंने पहले फूड स्टोर ही शुरू किया था, बाद में ये यूट्यूब चैनल। तो ये organic, chemical free baby and kids food store है, जहाँ पे बच्चे को दलिया और ड्राई फ्रूट पाउडर जैसे सीरियल मिक्सेस, इंस्टेंट फूड मिल सकते हैं। और बड़े बच्चों के लिए दूध में डाल के पीने वाला गुड़ से बनाया हुआ हेल्थ ड्रिंक मिक्स मिल सकता है और कुकीज़, पैनकेक मिक्स वगैरह बहुत सारे आइटम्स हैं। ड्राई डेट्स पाउडर, खारिक पाउडर वगैरह मिल सकता है। तो ये सब organic, chemical free, preservative free, घर में जैसे आपने बनाया है वैसे ही आपको मिलेगा। तो प्लीज़ इसे चेक कीजिएगा और हमारे चैनल को फॉलो या सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हाँ, हमारे प्रोडक्ट्स अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट और फर्स्टक्राई, मीशो में भी अवेलेबल हैं, बिग बास्केट में भी अवेलेबल हैं। और हमारा ऑनलाइन स्टोर है shop.totsandmoms.com। Customer care number वगैरह हम डिटेल्स में दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ चेक कर सकते हैं। तो आशा है कि आपको हमारी वीडियो ये यूज़फुल लगी। हमारे चैनल में जाके और भी सारे हिंदी के वीडियोस चेक कीजिएगा, बच्चों के लिए, माओं के लिए और शिशुओं के लिए बहुत सारे डिटेल्स मिल जाएंगे आपको वहाँ पे। तो चलिए फिर से मिलते हैं अच्छे अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार और बाय बाय।